Good morning my dear students. Students, आज के क्लास में हम लोग हिंदी व्याकरण पढ़ेंगे। क्रिया। क्रिया का अर्थ होता है काम। यहाँ पर कुछ उदाहरण दिए हुए हैं, आप लोग उसे ध्यान से देखो। मोहिनी किताब पढ़ रही है, हमीदा बाजार जा रही है, आयुषी नाच रही है, वर्षा हो रही है। इन वाक्यों में पढ़ना, जाना, नाचना, होना, ये सारे क्रिया है, क्योंकि यह कार्य हो रहा है। तो इस प्रकार हम लोग कह सकते हैं कि जिन शब्दों से किसी काम के होने या करने का पता चलता है, वे शब्द क्रिया कहलाते हैं। जैसे हंसना, सोना, खाना, पढ़ना, भागना, उठना, बैठना, दौड़ना। स्टूडेंट्स, ये सारे शब्द क्रिया है। कुछ काम किए जाते हैं और कुछ स्वयं हो जाते हैं। स्वयं का अर्थ अपने आप हो जाते हैं। जैसे पेड़ से पत्ते गिर रहे हैं, खेतों में फसल उग रही है। इन वाक्यों में गिर रहे हैं और उग रही है, यहाँ पर क्रिया स्वयं हो रही है। इस क्रिया को कोई नहीं कर रहा है, यह क्रिया स्वयं हो रही है। बच्चा पेड़ से पत्ते तोड़ रहा है, किसान फसल उगा रहा है, पत्ते तोड़ रहा है। कौन पत्ते तोड़ रहा है? बच्चा। फसल कौन उगा रहा है? किसान। तो यहाँ पर क्रिया की जा रही है। Thank you students.